पाकिस्तन के जो मंत्री बम की धंकिया देते थे, परमाणू बमों की बाते करते थे, बड़ बोले बोल बोलते थे, उनकी हालत क्या हो गई है, ज़र ये देखिए वो शेक राशिद, जो हिंदुस्तान को कभी परमाणू हमले की धंकी देते थे आज वही शे erase राशिद तंदूर पर रोटिया सेक रही है तस्वीरे किर्गिस्तान के जलालाबाद की है जहां पाकिस्तान के पर विग्रिभ मंत्री की ये हालत हो गई है कि वो तंदूर पर खुद रोटिया और नाज सेक रही है खास बात ये है कि ये विडियो खुद शेख राशिद के इंस्ट्रग्राम हैंडल पर शेर किया गया है पाकिस्तान में शेहबाज सरकार के आते ही इमरान के साथियों का बोर्या बिस्तर पैक हो चुका है और कुछ ऐसा ही शेख राशिद के साथ हुआ जो आजकल राजनीती से ब्रेक लेकर करगिस्तान में है और वहीं का ये विडियो है जब वो एक धाबे पर पहुँचे जहां खुद शीरमाल रोटियां लगाने में लग गया इससे पहले शेख राशिद खुद के कुछ ऐसे ही अजीवो गरीब विडियो शेयर करते रहते हैं कुछ दिन पहले घुड सवारी करते हुए भी उन्होंने विडियो शेयर किया था शेख राशिद एमरान सरकार में ग्रिह मंत्री थे इसके बाद उनकी कई मामलों में गिरफतारी की गई थी फरवरी में ही वो बेल पर रहा हुए बिरो रपोर्ट जी मीडिया